हे वाईटीबीएन्स की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों 23 अप्रैल 2021 को हिमाचल प्रदेश के मनाली और शिमला के कुफरी और नारकंडा में बहुत अच्छी snowfall हुई है और ये snowfall लगभग कई सालों बाद इन दिनों में हुई है। हो सकता है कि आजकल क्योंकि पूरे देश भर में लगभग लॉकडाउन लग गया है, शायद इस वजह से जो इन्वायरमेंटल परिस्थिति बदली है उसकी वजह से snowfall हो रही हो। आगे इसमें इस video में आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूं। वैसे आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप इंडिया में किसी भी प्लेस पर अभी जाकर के विजिट ना करें। एज अ टूरिस्ट अपनी फैमिली और फ्रेंड्स और खुद की इस टाइम प्रोटेक्शन करें और किसी वजह से अगर आप घूमने फिरने जा भी रहे हैं तो आप कोविड नाइनटीन के सभी प्रोटोकॉल को फॉलो करें। आगे चलते हैं video में आपको सबसे पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूं। अगर आप हिमाचल प्रदेश में यात्रा कर रहे हैं, खास करके मनाली और शिमला में जो सबसे फेवरेट टूरिस्ट प्लेसेस हैं, तो मैं आपको बता देता हूं कि कोविड नाइनटीन की रिपोर्ट्स अभी वहां पे आरटीपीसीआर मैंडेटरी नहीं है। फिर भी अगर आप विजिट करते हैं तो अपने साथ कैरी करिए, क्योंकि कहीं भी रास्ते में रोक करके वहां के पंचायत के लोकल निवासी या होटल जैसे खबरें आ भी रही हैं, आपसे कोविड नाइनटीन की आरटीपीसीआर केवल रैपिड टेस्ट नहीं, वो आपसे पूछ सकते हैं। इसलिए आपको किसी प्रकार की समस्या नहीं हो, इसलिए बहत्तर घंटे पहले तक की कोविड नाइनटीन आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट को कैरी करें और तभी घूमने जाएं हिमाचल प्रदेश के मनाली, मकलॉयडगंज या हिमाचल के शिमला जैसे टूरिस्ट प्लेसेस पर। अब दोस्तों आगे आप बात कर लेते हैं कि क्या अभी हिमाचल प्रदेश में वीकेंड लॉकडाउन या कर्फ्यू या नाइट लॉकडाउन इस तरह की कोई परिस्थिति बनी हुई है। तो मैं आपको बता देता हूं कि अभी ऐसा कुछ भी इम्पोज नहीं किया गया है। हालांकि सरकार इस बारे में बात कर रही है कि केसेस अगर और बढ़ेंगे तो ऐसे कड़े निर्णय लेने पड़ेंगे। हालांकि सरकार बच रही है ऐसे निर्णय लाने ना पड़े, क्योंकि यहाँ पर की एक सारी अर्थव्यवस्था जो है वो केवल टूरिज्म पर डिपेंड करती है, इसलिए अभी इसे अवॉइड किया जा रहा है। लेकिन समय और परिस्थितियों के अनुसार देखा जाएगा। इसके साथ साथ जो भी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हैं उनको ये पावर दी गई है कि वो किसी भी स्थान पर आवश्यकता अनुसार धारा 144 या नाइट कर्फ्यू या वीकेंड लॉकडाउन या संपूर्ण लॉकडाउन लगा सकते हैं। ऐसा उनको सारे के सारे अधिकार दे दिए गए हैं। अब दोस्तों आगे आपको मैं बता देता हूं कि मनाली में कहां-कहां पे snowfall हुई है। तो मनाली में Lahaul Spiti, Rohtang pass, Solang valley, Manali के माल रोड और अगर शिमला में जाएं तो नारकंडा और कुफरी में बहुत अच्छी snowfall हुई 23 अप्रैल 2021 को।
इसके साथ साथ जो भी हिमाचल के अभी मंदिर हैं उनको क्लोज कर दिया गया है। हालांकि पुजारी लोग पूजा अंदर कर रहे हैं, लेकिन बाहर से किसी भी टूरिस्ट को या किसी भी लोकल निवासी को घुसने की अनुमति नहीं दी गई है। और इसके साथ साथ अगर कोई ये जानकारी जानना चाहता है कि क्या वॉल्वो अभी चल रही हैं दिल्ली से, तो दोस्तों दिल्ली में तो आपको पता ही है कि एक हफ्ते का लॉकडाउन लगा हुआ है, तो कोई भी वॉल्वो अभी चल नहीं रही है और पूरी उम्मीद है कि लॉकडाउन और भी आगे बढ़ेगा। तो आप इस चीज को मान जाइए कि अभी परिस्थिति क्योंकि बिल्कुल कंट्रोल में नहीं है, आप लोग घर ही में रहें, किसी भी तरह का ट्रैवल अभी ना करें। कोई भी इससे जुड़े हुए सवाल आपके रह जाते हैं तो आप YTBHARAT पर कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप आगे पैकेज को बुक करवाना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने ट्रैवल कंपनी का नंबर दे दिया है। किसी भी आने वाले पैकेज को Manali, Shimla, Kashmir, Kerala या अलग अलग डेस्टिनेशन के Andaman, Leh-Ladakh, किसी भी पैकेज को बुक कराना चाहते हैं तो इस नंबर पे कॉल करके आप बुक करा सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।